Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफॉर्डबल और जो Lander है, जिसको यहाँ पर Shift सक्ती पॉइंट बोला जाता है, यह वहीं पर रहेगा, यह अब वहाँ से नहीं हिलेगा, लेकिन इस्तरो ने क्या किया है, यहाँ पर वापस से जो Lander है, उसको Activate किया है, उसके Engines को Activate किया है, आपको पता ही होगा, यहाँ पर 4 Engines लगे हैं, उसको वापस से Reactivate करके, जो Lander है उसको वापस उपर उठाया, और दूसरी जगर लाकर वापस से Soft Landing की है, यह आप देख सकते हो 2019 में जो lander है उसके अंदर 5 engine लगे वे थे वापस से हम उसको 4 engine पर ले आए वो सारी चीजें भी मैं बताऊंगा काफी कुछ जानने को है चलिया आगे बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले ध्यान रखना है अगर आप UPSC 2024 की preparation कर रहे हैं और एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसके सबसे कम दाम पर ले पाएं और इसके लावा अगर आप MCQs अटेम्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेच पर जा सकते हैं वहाँ पर स्टोरीज में जितने भी MCQs हैं वह आप अटेम्ट कर पाएंगे चलिए सुरवात करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि exactly organization उन्होंने ये कहा है कि विक्रम लेंडर को दुबारा से जी हां दुबारा से soft landing कराई गई है और कितना बताया जा रहा है कि जहां पर विक्रम लेंड किया था जिसको शिव सकती point बोला जाता है वहाँ से लगभग 30-40 cm दूर जाकर उसकी लेंडिंग वापस से कराई गई ह in fact मैं आपको एक interesting की बताता हूँ देखो क्या है कि जहां पर ये land किया था उसको हम बोलते हैं शिव सकती point ठीक है अब यहां से उसको पहले race किया जाएगा उपर उठाया जाएगा तो विक्रम लेंडर को लगभग 40 cm उपर ले जाए जाए गया और फिर वहाँ से लगभग 30-40 cm दूर ले जाकर वापस से चांद की सतह पर land कराया गया है ऐसा इसरो का कहना है और इसलिए देखेए गर आप उनका tweet उन्होंने कहा है कि चंद्रियान 3 mission विक्रम soft landed on moon again और यहां पर बुला गया है कि विक्रम lander exceeded its mission objective मतलब हमारा objective क्या था हमारा तो simple objective था कि जो विक्रम lander है उसको एक बार successfully land करा दिया जाए किसी ने यह नहीं सोचा था कि वापस से विक्रम lander को reactivate किया जाएगा और दूसरी जगह पर land कराया जाएगा so it successfully underwent a hop experiment तो इसको बोला गया है hop experiment एक जगह से दूसरी जगह वापस land कराना on command it fired the engines elevated itself by 40 cm मतलब कि यहां पर engine fire करने के ब cm दूर जाकर वापस से इसको land कराया जा है देखो अगर आप दूरी देखोगे तो बहुत जादा नहीं है लेकिन still यह करना अपने आप में बड़ी बात है वो मैं आपको आगे बताऊंगा और इसके साथ साथ यहाँ पर जो वीडियो का footage है वो भी release किया गया है मैं आपको दिखाता हूँ यह आगर आप देखोगे वीडियो footage जो release हुआ है यहाँ पर आप देखिए इसको ध्यान से तो जैसा कि आपने वीडियो के अंदर देखा होगा कि किस तरीके से वहाँ पर जो चान की सता है वो dust उड़ रहा था तो वही मैं आपको दिखाना चाता था कि वापस से जो विक्रम lander है उसको hop experiment के तहट दूसरी जगा soft landing कराई गई है लेकिन इसके साथ साथ एक और interesting कि मैं बता दूँ कि इसको experiment करने से पहले यहाँ पर जो भी instrument deployed थे जैसे कि आपने चैस्टे के बारे में सुना होगा तो यह आप देख सकते हो यहाँ पर जो चैस्टे है यह क्या कर रहा था? जो moon का surface temperature आपने सुना होगा ना कि 10 cm नीचे में ही यहाँ पर लगबग 60 degree Celsius का difference देखने को मिला फिर इसके लावा ILSA यह वाला जो basically payload है वो moon quake वहाँ पर जो मदब धर्ती पर भुकम पाता है लेकिन चांद पर इसको आप moon quake कह सकते हो तो उसका जो seismic activity है वो measure किया था तो इसको करने से पहले इसको दूसरी जगा ले जाने से पहले इस तरह के chest और ILSA को पहले fold किया गया वापस से और फिर इसको वापस से redeploy कर दिया गया लैंड होने के बाद वापस से इसको redeploy कर दिया गया है और जो प्रग्ञान rover है वो तो आप सबको पता होगा दो दिन पहले खबर आई थी कि उसको sleep mode में डाल दिया गया है, activate कर दिया गया है, ताकि जब दुबारा से वहाँ पर दिन होगा, lunar day start होगा, तब उसको activate करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन question यहाँ पर यह है कि यह इतनी बड़ी खबर क्यों है, यह इतना बड़ा achievement क्यों बताया जा कि, आपको पता है ना कि हमारा आगे चल कर यह plan होगा, कि जो sample return mission है, मतलब moon पर पहले हम lander भेजेंगे, rover भेजेंगे, वहाँ पर जो rock है, उसको एकठा करेंगे, और उसको वापस धरती पर लाने के कोशिश करेंगे, वो आगे आने वाले mission में, यहाँ पर तो होना possible नहीं ह ठीक है, वो ऐसा बनाया नहीं गया है, लेकिन ऐसा करने के लिए पहले ही हमारे पास इस तरह की छमता आ गई है, कि किसी चीज को land करा कर वापस हम उसको re-land करा सकें, तो इसके लिए बहुत important हो जाता है, as of now अगर आप देखोगे तो कोई mission plan तो नहीं किया गया, officially बोला नह ही गया है, चंदिरान 4 या चंदिरान 5 के बारे में, लेकिन अगला mission गगन यान प्रोजेक्ट होने वाले आपको पता है कि इसमें 400 km अबव अर्थ, जो space है, वहाँ पर ले जाया जाएगा क्रू को, और 3 दिन तक का ये mission होगा, वापस धर्ती पर लाने की कोशिश की और इसलिए हमारे लिए भी important हो जाता है कि इस mission को हम आगे चलकर successfully conduct करा सकें, जहां तक NASA की बात है तो आपको पता है, यह Artemis 3 mission के तहट, NASA यहाँ पर फिर से crude lunar exploration mission को launch करेगा, लेकिन वो 2025 के बाद ही हो सकेगा possible, खेर यहाँ पर एक interesting चीज में आपको बताना चाह रहा था, व 1 mission गया था 2008 में, तो 2008 के समय जो सोचा गया कि अगला हमारा mission होगा चंद्रयान 2 जब उस समय सोचा गया, तब चंद्रयान 2 mission में पहले बोला गया कि 4 जो engine है, वो deploy किये जाएंगे lander में, 4 engine होगे, लेकिन आगे आगे चलते चलते जब चीज़ें डिले होती गई, और 2019 में ज गया, lander के, और ये 5 engine डाला गया था पिछले वाले mission में, लेकिन जैसा कि आप सबको पता है कि वो आपका fail हो गया था चंद्रयान 2 mission, और lander जो है वो crash हो गया था, जिसको आज हकी edit में हम तिरंगा point से नाम से जानते हैं, लेकिन यहाँ पर जो scientist है, उनका ये कहना था कि end moment पर ये जो 5 वाला engine डाला गया था, इसकी वज़े से बहुत सारा confusion आ रहा था, और कहीं न कहीं आप कह सकतो ये जो confusion create हुआ, उसी के वज़े से जो हमारा mission था चंद्रयान 2 को land कराने वाला, वो successfully शायद नहीं हो पाया था, खेर, वापस से चंद्रयान 3 mission में, scientist ने यही सोचा कि हमें 4 engine के साथ जाना चीए, तो lander में इस समय जो गया है, वो 4 engine के साथ गया है, और अब हम उसको काफी अच्छे से successfully land करा पाये हैं, और दुबारा करा पाये हैं, अब question यह है कि आगे rover का क्या है, देको lander की हमने बात करनी, देको rover यहाँ पर sleep mode में जा चुका है, जब आ रहा है, और आपको पता ही होगा, कि यहाँ पर एक जो crater है वो आ गया था सामने, जिसकी जैसे उसको अपना path change करना पड़ा था, path change करनी की जैसे यहाँ पर जो total distance उसने तैय किया है अभी तक, लगभग 100 cm के आसपास बताया जा रहा है, sorry, 100 cm नहीं, 100 m के आसपास, ठीक है, तो लगभग रोवर ने 100 m तैग कर लिया है, और अभी यहाँ पर इसको रख दिया गया है, यह जो point आप देख रहे हो, और वहाँ पर वो sleep mode में चला गया है, अब आगे क्या होगा देखो, अब क्या है ना, कि यह mission हमने कहां पर launch किया, यह चंद्यान्त्री हमने south pole पर launch किय ठीक है, land करा है, तो क्या होता है कि यहाँ पर जो सूरज की रोशनी है, आपको तो वैसे पता होगा 14 days का होता है, वहाँ पर lunar day और फिर 14 days का lunar night होता है, ठीक है, लेकिन क्या है कि क्योंकि यह south pole है, वहाँ पर सूरज की रोशनी पूरे 14 दिन तक नहीं रहती, बहुत कम-कम होती है, तो इसकी वज़े से आप कह सकते हो, वहाँ पर lunar day जो है, यहाँ पर south pole पर बहुत कम, मतलब 5-6, 7-8 दिन का आप कह सकते हो, 8-9 दिन का ही मिल पाता है, ठीक है, तो इसकी वज़े से क्या है कि इसको जल्दी sleep point में डाल दिया जाता है, अब अगला मैं आपको बता द समेंबर को वापस से कोशिश की जाएगी, रोवर को restart करने की, और जो विक्रम लैंडर है, विक्रम लैंडर को भी वापस से restart करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है, देखते हैं आगे क्या होता है, बताई, hope कि इस वीडियो के माध्यन से आपको काफी कुछ जाने को मिला पिले, एक interesting question, ये काफी हद तक माना जाता है कि moon is formed from the debris left over after the giant impact between earth and mass, जो giant impact हो था, उसकी जाएगी जाएगी बनाता है, उसको हम क्या कहते हैं, जो moon के हम बात कर रहे हैं, तो इसका right answer आप सब को पता है, मेरे Instagram पर तो मिलेगा ही, वहाँ पर अगर आप नहीं हो कोई बात नह ले सकते हैं, इसका सही उत्तर, मैं कई सारे जो MCQs हैं, वो यहाँ पर stories में डालता रहता हूँ, बाकि अगर आपको PDF और टेलिग्राम पर आईए, अलग-लग social media पर आप जुड़ पाओगे, और जैसा मने आपको बता है, UPSC के अगर आप त्यारी करो, just use the code ANKITLIVE to get maximum discount, and I hope की वीडियो आपको पसंद आए होगा, मिलतों आपसे नेक्स ताइम, till then thank you very much, see you soon.